नमस्कार, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दक्षिण भारत के छोटे से राज्य अहमदनगर की एक वीरांगना चांद बीबी के बारे में, जिसके कुशल नेतृत्व से अकबर जैसे प्रतापी सम्राट की सेना को भी मुंह की खानी पड़ी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दक्षिण भारत के एक छोटे से राज्य अहमदनगर का मुगल साम्राज्य से लोहा लेना बड़े साहस का कार्य था, किंतु अहमदनगर ने यह सिद्ध कर दिया कि यदि चांद बीबी जैसी कुशल वीरांगना का कुशल नेतृत्व मिल जाए तो अकबर जैसे प्रतापी सम्राट की सेना को भी मुंह की खानी पड़ सकती है। चांद बीबी अहमदनगर के शासक हुसैन निजाम शाह की पुत्री थीं। बाल्यकाल में ही इनके पिता की मृत्यु हो गई थी, इसीलिए शासन का काम भी इनकी माँ देखती थी। माँ ने चांद बीबी की शिक्षा दीक्षा पर विशेष ध्यान दिया। थोड़े समय में ही चांद बीबी रणनीति और राजनीति में कुशल हो गईं। चांद बीबी का विवाह बीजापुर के सुल्तान अली आदिल शाह से हुआ था। विवाह के कुछ दिनों बाद ही आदिल शाह की हत्या कर दी गई और गद्दी के और गद्दी के लिए दावेदार खड़े हो गए। दरबार के अमीर और सरदार भी अलग-अलग गुटों में बंट गए और आपस में लड़ने झगड़ने लगे। दुखी होकर चांद बीबी अपने भाई के पास अहमदनगर चली गईं। चांद बीबी ने सोचा था कि अहमदनगर में वे शांति से अपना जीवन व्यतीत कर सकेंगी, किंतु शांति से जीवन व्यतीत करना चांद बीबी के भाग्य में नहीं था। कुछ समय बाद ही उनके भाई इब्राहिम की हत्या कर दी गई। दरबार के अमीर अपने अपने उम्मीदवार को गद्दी दिलाने के लिए षड्यंत्र करने लगे। दरबार के अमीरों की फूट और आपसी झगड़ों से अहमदनगर की शांति घट गई। राज्य की शासन व्यवस्था पर भी इसका बुरा प्रभाव पड़ा। उस समय दक्षिण भारत में अहमदनगर, बीजापुर, गोलकुंडा और खान देश प्रमुख राज्य थे। उत्तर भारत में शक्तिशाली सम्राट अकबर का विशाल मुगल साम्राज्य था। अकबर दक्षिण भारत को भी अपने साम्राज्य में मिलाना चाहता था। उसने दक्षिण भारत के राज्यों के पास अपने दूतों से संदेश भेजा कि वे मुगल साम्राज्य की अधीनता स्वीकार कर लें। खान देश को छोड़कर अन्य किसी राज्य ने अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की। अकबर ने अपने पुत्र मुराद को दक्षिण विजय के लिए भेजा। दक्षिण के राज्यों की स्थिति अच्छी नहीं थी। एक राज्य की दूसरे राज्य से शत्रुता थी और राज्यों में दरबारियों के अलग-अलग गुटों से झगड़े चल रहे थे। अहमदनगर की स्थिति भी ऐसी ही थी। मुगल सेना ने अहमदनगर में घेरा डाल दिया था, लेकिन दरबार के अमीर एक दूसरे को नीचा दिखाने में अपनी शक्ति बर्बाद कर रहे थे। ऐसे समय में उन्होंने दरबार के अमीरों तथा सरदारों से आपसी मतभेद भुलाकर अहमद की रक्षा करने का वचन लिया।
यह Chand Bibi की प्रथम सफलता थी। दरबार में अमीरों को संगठित करने के बाद उन्होंने बीजापुर राज्य से संधि की और इब्राहिम शाह के पुत्र को गद्दी पर बैठाकर शासन का कार्य संभाल लिया। अहमदनगर का मोर्चा सुदृढ़ करने के लिए Chand Bibi स्वयं घोड़े पर सवार होकर युद्ध की तैयारी देखती थीं। वे मोर्चे पर जाकर सैनिकों का उत्साह बढ़ाती थीं। युद्ध कई दिनों तक चला। विशाल मुगल सेना अहमदनगर के छोटे से राज्य को दबा न सकी। एक दिन मुगल सेना ने सुरंग लगाकर किले की एक दीवार को उखाड़ दिया। अहमदनगर के सैनिक घबरा गए क्योंकि अब मुगल सेना को रास्ता मिल गया था। मुगल सेना भी खुश थी कि अब वे विजय निश्चित ही प्राप्त कर लेंगे, किंतु Chand Bibi रात भर दीवार पर खड़े होकर सैनिकों और कारीगरों का उत्साह बढ़ाती रहीं। रातों रात किले की दीवार की मरम्मत करा दी गई। मुगल सेना यह देखकर आश्चर्यचकित रह गई। अहमदनगर का घेरा अहमदनगर का घेरा चलता रहा। न तो Chand Bibi हार मानने को तैयार थी और न ही मुगल सेना घेरा उठाने को तैयार थी। एक बार अहमदनगर की सेना के पास तोपों के गोले समाप्त हो गए। सैनिकों में निराशा छा गई, किंतु Chand Bibi ने धैर्य और सूझबूझ से काम लिया। उन्होंने सोने चांदी के गोले डलवाए, जिनका प्रयोग तोपों में किया गया। इधर अहमदनगर की सेना के पास साधन कम हो रहे थे और उधर मुगल सेना ने भी अनुभव किया कि Chand Bibi पर विजय प्राप्त करना आसान नहीं है। दोनों पक्ष युद्ध से ऊब गए थे, अतः वे संधि करने को तैयार हो गए। Chand Bibi ने बरार का क्षेत्र अकबर को देना स्वीकार कर लिया। संधि के बाद बहुत दिनों तक मुगलों ने अहमदनगर की ओर आंख नहीं उठाई। पांच वर्ष बाद मुगलों ने अहमदनगर पर पुनः आक्रमण किया, किंतु इस समय Chand Bibi नहीं थी। दरबार के अमीरों ने षड्यंत्र करके इस महान महिला की हत्या कर दी थी। मुगल सम्राट अकबर भी Chand Bibi की बहादुरी और हिम्मत की इज्जत करने लगा था। कहा जाता है कि अहमदनगर पर विजय प्राप्त करने के बाद अकबर ने उन सरदारों को ढूंढवाकर प्राणदंड दिया जो Chand Bibi की हत्या के लिए उत्तरदायी थे। धन्य है Chand Bibi, जिनके स्वतंत्रता, प्रेम, धैर्य, शौर्य और साहस के कारण उनके शत्रु भी उनकी इज्जत करते थे। तो दोस्तों, ऐसे ही किसी नई कहानी के साथ किसी नई वीडियो में फिर मुलाकात होगी। चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आपका धन्यवाद।